अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Peristalsis. बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है जिसका नाम क्या बड़ा Peristalsis. तो देखते हैं Peristalsis होता क्या है। बड़ा Peristalsis हम कहते हैं ये एक मूवमेंट है बड़ा, ये मूवमेंट को कहते हैं the movement of digestive tract. मतलब जो हमारा डाइजेस्टिव ट्रैक है, डाइजेस्टिव ट्रैक, इसकी जो मूवमेंट है बड़ा, इसकी मूवमेंट को नाम देते हैं, they are called Peristalsis है। अब बड़ा इस मूवमेंट से होता क्या है, इसकी वजह से एक ही काम होता है, by which food is moved. इस मूवमेंट की वजह से जो खुराक है जो कि मेरे बच्चे मूव करती है, और बेटा ये मूव कहाँ करती है, along the along the cavity of canal. तो बेटा जो cavity of canal है, cavity of canal मेरे बच्चे उस कनाल की कैविटी के अंदर मेरे बच्चे ये खुराक मूव करती है। तो पहली जो बात मैंने बताई कि ये एक मूवमेंट है। अब ये मूवमेंट Peristalsis कहते हैं इसको। अब ये Peristalsis जो मूवमेंट है ये किसकी वजह से होती है बेटा, ये जो डाइजेस्टिव ट्रैक है इसकी जो मूवमेंट इसको कहते हैं को Peristalsis. इसकी वजह से होगा क्या बेटा, इसकी वजह से एक ही काम होगा, जो फूड है ये मूव करेगा कहाँ बेटा, खाली जगह पर। और किसकी खाली जगह, जिसका नाम क्या बेटा, कनाल। कनाल क्या होता है, alimentary canal या डाइजेस्टिव कनाल भी कह सकते हैं, खुराक की नाली को कहते हैं कनाल के अंदर। अब बेटा ये जो मूवमेंट कौन करवाता कौन है, अगर देखा जाए ये जो कनाल है जो कि alimentary canal कह सकते हैं या डाइजेस्टिव कनाल कह सकते हैं, बेटा ये बनी होती है दो मसल से, मतलब ये कंपोज होती है, कंपोज बाय टू मसल्स। ये दो मसल से बनी है जिसकी वजह से ये मूवमेंट पैदा हो रही है। पहला जो मसल है बड़ा उसका नाम है लॉन्गिट्यूडनल मसल, और लॉन्गिट्यूडनल मसल के बाद जो दूसरा मसल आता है बड़ा उसको नाम दिया जाता है they are called circular muscle. मतलब कि दो तरह के मसल्स हैं इसके अंदर जो कि इस पूरी कनाल को बनाने वाले मसल्स हैं। एक का नाम बेटा मैंने क्या बताया, लॉन्गिट्यूडनल मसल, और एक का नाम क्या सर्कुलर मसल कहा जाता है, जो कि बेटा मौजूद होते हैं किसके अंदर बेटा, जिसका नाम है alimentary canal या डाइजेस्टिव कनाल के अंदर। अब बेटा जो दोनों मसल्स हैं, इन दोनों मसल्स का काम क्या है, इन दोनों मसल्स का काम क्या है बड़ा, इन दोनों मसल्स का काम देखा जाए तो सबसे बड़ा काम बड़ा वो है प्रोड्यूस करना, बनाना, produce of contraction and relaxation wave. मतलब जो कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन वाली वेव है बड़ा, इस वेव को प्रोड्यूस करने के लिए ये दोनों मसल्स इन्वॉल्व होते हैं, जो कि बेटा कहाँ पे है बेटा, डाइजेस्टिव कनाल के अंदर है। इसे ना दोनों मसल्स का काम क्या है बड़ा, इन दोनों के मसल का काम है स्क्वीज़ करना, धकेलना, स्क्वीज़ करना, स्क्वीजिंग द फूड, खुराक को स्क्वीज़ करना along the along the canal. तो जो कनाल के अंदर खुराक को स्क्वीज़ करता है, धकेलता है, बड़ा वो धकेलने वाले मसल्स होते हैं, और वो मसल्स कौन से, लॉन्गिट्यूडनल मसल और सर्कुलर मसल। और इसी वजह से ही मेरे बच्चे वे प्रोड्यूस होती है, आप इसको मूवमेंट भी कह सकते हैं, जो कि डाइजेस्टिव कनाल के अंदर बनती है, जिसका नाम कि बड़ा Peristalsis है। अब बड़ा जो Peristalsis मूवमेंट है अगर देखा जाए ये आपको कहाँ पे नज़र आती है, बड़ा ये प्रेजेंट होते हैं इन होल alimentary canal, ये प्रेजेंट होते हैं इन होल alimentary canal, पूरी alimentary canal के अंदर, पूरी डाइजेस्टिव कनाल के अंदर आपको जो नज़र आती है बड़ा उसका नाम है Peristalsis मूवमेंट है। या मेरे बच्चे ये प्रेजेंट होती है back to the back to the mouth, जो आपके मुंह है, मुंह से पीछे जो गला स्टार्ट होता है वहाँ पे बड़ा जो आपको नज़र आती है मूवमेंट, उसका नाम क्या बेटा Peristalsis है। अब ये देखिएगा गौर से, जैसे कि आपको मैंने बताना Peristalsis मूवमेंट कैसे है। ये बेटा alimentary canal है और ये alimentary canal कहीं पे सुकड़ रही होगी, कहीं पे रिलैक्स होके फैल रही होगी, और इसकी वजह से जो ऊपर से आता है बोलस, जो कि पीछे मैं टॉपिक में पढ़ा चुका स्वेलो के अंदर या oral cavity के अंदर बोलस क्या होता है, ये बोलस जो ऊपर से आ रहा है अब ये आराम आराम से नीचे आता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो दोनों मसल हैं ये बड़ा क्या है इस वक्त कॉन्ट्रैक्ट है, और एक तरफ ये बड़ा क्या है रिलैक्स है और ये फैल चुके हैं, और इसकी रिलैक्सेशन और कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ये मेरे बच्चे वे प्रोड्यूस होती है, और ये जिसकी वजह से ये बोलस आराम से नीचे आता है। कभी ऐसा तो नहीं होता आपने नवाला लिया और नीचे आके मैदे के अंदर गुड़ुम की आवाज़ आई, ऐसा तो नहीं कभी हुआ? या कभी ऐसा तो नहीं हुआ कि मेरे बच्चे आपने कोई खुराक खाई और आप वेट करें कि नीचे आवाज़ आएगी तो पता लगेगा कि लै भी थल्ले पहुंच गई है, हुन अगला नवाला ले ले, ऐसा तो नहीं होता? क्यों ऐसा नहीं होता कि आपको गुड़ुम की आवाज़ क्यों नहीं आती? आप खुराक को जब पीछे धकेलते हैं तो मैदे के अंदर आवाज़ आनी चाहिए, ये आवाज़ इसलिए नहीं आती क्योंकि खुराक डायरेक्ट नहीं नीचे पहुँचती, वो आराम आराम से नीचे आती है, स्क्वीज़ होकर नीचे आती है। और स्क्वीजिंग के लिए ये मेरे बच्चे जो मूवमेंट मैंने बताई है, जो स्क्वीज़ कराते हैं, they are called peristalsis movement है। ये है बेटा Peristalsis मूवमेंट कहलाते हैं, Peristalsis मूवमेंट कहलाते हैं। अब जो Peristalsis मूवमेंट है जिसमें मैंने बताया ये इस वक्त क्या है रिलैक्स हालत में मसल्स, और यहाँ बेटा क्या है इस वक्त ये कॉन्ट्रैक्ट हालत में है। अब मिसाल के तौर पर एक मूवमेंट है जिसको कहते हैं anti peristalsis movement. Anti peristalsis, peristalsis में मैंने क्या बताया कि आगे की तरफ मूवमेंट है, माउथ से खुराक आपने आगे धकेली stomach के पास जाएगी और stomach से इवन ये कहाँ चले जाएगी बेटा, intestine के पास चले जाएगी। और अगर ऐसे उल्ट हो जाए तो बड़ा उसको हम कहते हैं they are called anti peristalsis. तो एंटी Peristalsis में कोई चीज़ डिफरेंस नहीं है, बस ये यह है कि जो खुराक आगे की तरफ मूव करी अब पीछे की तरफ आएगी, रिवर्स मूवमेंट होगी। मतलब यहाँ पे हमने क्या बताना है, रिवर्स मूवमेंट ऑफ फूड। यहाँ पे क्या होगा, रिवर्स मूवमेंट ऑफ फूड। तो जो खुराक है उसका पीछे की तरफ आना, they are called anti peristalsis. जैसे vomiting है, vomiting क्या है, अंदर से बाहर चीज़ आना, they are called anti peristalsis है। जैसे intestine से कहाँ पर बेटा? stomach, और stomach से मेरे बच्चे कहाँ पर? माउथ से बाहर या माउथ के अंदर, देखो एंटी Peristalsis. तो मेरे बच्चे यहाँ पे मैंने क्या करवाया, फूड जो खुराक है मे बी पास्ड, जो कि गुजरेगी, may be passed from intestine, कहाँ पे जाएगी intestine से? Intestine back into the stomach, back into the stomach के अंदर जाएगी, और even and even into the mouth, तो इवन वो माउथ के अंदर भी चले जाएगी। तो बेटा इसको हम नाम देते हैं, they are called vomiting. Example है ये, एग्जाम्पल इसकी क्या एग्जाम्पल बेटा? vomiting है। तो जो vomiting है, आओ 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 करके जो आप निकालते रहते हैं, तो वो जो सारा जोर लगा के अंदर से जो चीज़ें बाहर निकालते हैं वो एंटी Peristalsis के ज़रिए से होता है। अब मेरे बच्चे अक्सर जो भूखे लोग होते हैं उनको भूख बड़ी जल्दी लगती है, और इतनी भूख लगती है कि मैं मरन लगा, मैंने खान वास्ते दे दो, मेरी बस हो गई है। इसका मतलब उसके मैदे में कुछ हो रहा है। और बेटा उसके मैदे में क्या होता है, उसको कहते हैं हंगर कॉन्ट्रैक्शन। हंगर कॉन्ट्रैक्शन मतलब कि उसकी जो alimentary canal है उसके अंदर कॉन्ट्रैक्शन पैदा हो रही है। और कौन सी कॉन्ट्रैक्शन है? पेरिस्टालिक कॉन्ट्रैक्शन है। अगर मैं कहता हूँ इंक्रीज, बढ़ जाए, इंक्रीज पेरिस्टालिक कॉन्ट्रैक्शन, और ये उस वक्त होता है, याद रखिएगा ये उस वक्त होता है मेरे बच्चे जब आपके ब्लड में एक चीज़ कम हो गई है और उसका नाम है glucose level, due to low level of glucose. किसके अंदर बेटा? ब्लड के अंदर। तो जब ब्लड में ग्लूकोज का लेवल कम हो जाता है उस वक्त जो मेरे बच्चे कॉन्ट्रैक्शन होती है, पेरिस्टालिक कॉन्ट्रैक्शन जो बहुत ज़्यादा होती है बड़ा, उसको नाम देते हैं they are called hunger contraction. और ये कब ज़्यादा होगी, कब ये कॉन्ट्रैक्शन बढ़ती है? जब मेरे बच्चे लो लेवल होता है किसका बेटा? ग्लूकोज का। उसी दौरान बेटा आपको अनकंफर्टेबल भी सेंसेशन होती है, आप अजीब सा महसूस करते हैं, अनकंफर्टेबल आप महसूस करते हैं, अनकंफर्टेबल सेंसेशन होती है। और जब सेंसेशन अनकंफर्टेबल होती है, इस सेंसेशन को हम नाम देते हैं they are called hunger pang कहते हैं। और ऐसी सेंसेशन को नाम देते हैं they are called hunger pang है। और ये हंगर पैंग कह लें, हंगर कॉन्ट्रैक्शन कह लें, ये सारे के सारे उस वक्त होती है जब आपने खाना नहीं खाया हुआ। कब मेरे बच्चे 12 या 24 घंटे हो चुके हैं। मतलब ये सारा जो हालात जो मैंने बताई हैं ये उस वक्त आपको नज़र आते हैं, आपकी बॉडी में अकर्स होते हैं जब मेरे बच्चे आपने डाइट नहीं ली 12 से 24 घंटे, ठीक है। यूजुअली बिगिन 12 या 24 आफ्टर मील, sorry before meal. तो आपने खाना नहीं खाया, 24 घंटे हो गए हैं या मेरे बच्चे 12 घंटे हो गए, उसके बाद जब ग्लूकोज का लेवल कम हो जाता है तो ਤੁਹਾਡੇ बर्दाश्त ही नहीं रहती, हूँ हो की रहा, तो हंगर पैंग बनेगा, हंगर कॉन्ट्रैक्शन होगा, मतलब पेरिस्टालिक जो कॉन्ट्रैक्शन जब ज़्यादा हो जाती है लो ग्लूकोज की वजह से, they are called hunger contraction, और अजीब सी कैफियत they are called hunger pang है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।